दोस्तों हिंदु धर्मा नुरागियों में प्रसिद कामाख्या मंदिर असम की राजधानी दीशपूर के पास गुआ हाटी से 8 किलो मीटर दूर कामाख्या में है कामाख्या से भी 10 किलो मीटर दूर निलांचल परवत पर इस्तित है यह मंदिर सक्ती की देवी सती का मंदिर है यह मंदिर एक पहाड़ी पर बना है वह इसका महत तांत्रिक महत्वा है राचिन काल से सद्जूगिन तिर्थ कामाख्या बरतमान में तंत्र सिद्धी का सरवच अस्तल है पुर्वत्तर के मुख्य द्वार कहे जाने वाले असमराजी की राजधानी देशपूर से 6 किलो मीटर की दूरी पर इस्तित निलांचल अत्वा निल सैल परवत मालाओं पर इस्तित माभगवती कामाक्या का सीद सक्ती पीठ सती के 51 सक्ती पीठों में सरवच्च स्थान अम्बु वाची जोग परव बस्तुत एक वरदान है यह अम्बु वाची पर भगवती सति का रजश्च वाला परवह होता है पौराणिक सास्त्रों के अनुसार सत्थ जुग में यह परव 16 बरस में एक बार द्वापर में 12 बरस में एक बार त्रेता जुग में 7 बरस में तथा कली काल में प्रतेक बर्स जून माह में तिती के अनुशार मनाया जाता है इसका पौराणिक सत्य है कि अंबु वाची पर्व के दौरान माभगोती रजस्वला होती है और माभगोती की गर्व ग्रिय इस्तित महा मुद्रा से निरंतर तीन दीनों तक जल प्रवाह के स्थान से रखत प्रवाहित होता है यह अपने आप में इसकाली काल में एक अध्वुत आश्यरी का बिलक्षण न जारा है कामाख्या तंतर के अनुशार जो निमातर सरीराय कुझ वासिनी कामदा रजस्वला महातेजा कामाख्षी धेताम सदा स्रणा गत दीनारत परित्रान परायडी सर्वश्याती हरे देवी नारायडी नमस्तुते यह मंतर काफी प्रशिद्ध है इस बारे में राज राज सुरी कामख्या रहसे एंग दस महाविद्याउं नाम गरंथ के रचैता एंग मा कामख्या के अनन्य भक्त जोतसी एंग वस्त विशेशग्य डाक्टर दिवाकर सर्मा ने बताया कि अंबु वाची जोग पर्व के दौरान मा भगवती के गरवगर के कपाट स्वता ही बंद हो जाते हैं और उनका दर्सन भी निशेद हो जाता है इस पर्व की महता का अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि पूरे विश्व से इस पर्व में तंत्र मंत्र यंत्र साधना हेतु सभी प्रकार की शिद्यां एंग मंत्रों के पुरस यंवर घ्मद में चूर असुर को अपनी पत्नी के रूप में पाने का दुराग्रह कर बैठाता अंदी नीलपरवध और पत्थर के निर्मान करदो और उनका मक्या मंदिर के साथ एक विष्राम ग्री बनवा दो तो मैं तुम्हारी एक च्छानुशार पत्नी बन जाओंगी और जादी तुम्हारी इसा न कर पाए तो तुम्हारी मृत्यू निश्चित है गर्ब में चूर असुर ने पत्थों के चारू सोपान प्रभात होने से पूर्व पूर्ण कर दिये और विष्राम कक्ष का निर्मार कर ही रहा था कि महा माया की एक मायावी कुकुट मुर्गे द्वारा रात्री समाप्ती की सुचना दी गई जिससे नर्कासुर ने क्रोधित होकर मुर्गे का पीछा किया और ब्रह्म पूत्य के दुसरे छोर पर जाकर उसका बद कर डाला यह स्थान आज भी कुक्टा चक के नाम से विख्यात है बाद में माभगवती की माया से भगवान विष्रु नर्कासुर असुर का भद कर दिया नर्कासुर के मिर्तिव के बाद उसका पुत्र भगदत कामरूप का राजा बना भगदत का बंस लुप्त हो जाने से कामरूप राज्य छोटे छोटे भागों में बढ़ गया और सामन्त राजा कामरूप पर अपना सासन करने लगे नरकासुर के बीचकारियों के बाद एंग विशिष्ट मुनी के अविशाप से देवी अप्रकट हो गई थी और काम देव द्वारा प्रतिष्ठित कामाख्या मंदिर ध्वन से प्राय हो गया था यह एक प्राकृतिक सैल दीप है जो तंत्र का सरबुच सिद्ध सती का सक्ति पीठ है इस टापू को मध्यांचल परबत के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि यहीं पर समाधिस्त सदा सीव को काम देव ने काम बान मार कर आहत किया था और समाधिसे जागरत होने पर सदा सीव उसे भश्म कर दिया था वगवति के महातिर्थ निरांचल परबत पर ही काम देव को पुना जीवन दान मिला था इसलिए यह चेत्र काम रूप के नाम से भी जाना जाता है दन्यवाद दोस्तों अगर कबर अच्छी लगी हो ता हमारे चैनल यूनिक समाचार को उसे तरो यह उस्तुतारब को ओिशाद प्सक्राद निस सब्सक्राद प्सक्रादए।